Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज हम बनाएंगे ढाबा और Restaurant Style methi matar malai की रेसिपी। तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पर कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल ले लिया है। इसमें हम एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। आप चाहो तो इसमें खड़े मसाले भी ऐड कर सकते हो, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, लेकिन यहाँ पर मैंने सिर्फ जीरा ऐड किया है। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के प्याज को हम बारीक कट करके इसमें ऐड कर लेंगे और इसे गोल्डन होने तक कुक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। अब इसमें हम अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, साथ ही में कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेंगे और दो मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे ताकि अदरक और लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए। उसके बाद इसमें हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर की प्योरी बना करके ऐड कर लेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे। तो बहुत ही बेसिक से मसाले इसमें यूज़ होते हैं, पर बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है। तो सारी चीज़ों को हमें मिलाकर अच्छे से भून लेना है जब तक कि टमाटर अच्छे से पक ना जाए और तेल ना रिलीज़ कर दे, तब तक हमें इसे पकाना है। तो देखिए सारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं, तेल भी ऊपर रिलीज़ हो चुका है। अब इसमें हम मेथी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने मेथी को अच्छे से साफ़ करके धो के बारीक बारीक काट लिया था। तो हमेशा पहले मेथी को धोएं, उसके बाद ही इसे कट करें ताकि इसका जितना भी न्यूट्रिशन है इसमें बना रहे। तो ऐड कर लेंगे मेथी को। तो यहाँ पर तकरीबन मैंने ढाई सौ ग्राम मेथी का यूज़ किया था। और यहाँ पर मटर ऐड करेंगे तो मटर भी मैंने ढाई सौ ग्राम ही लिया है। तो मिला लेंगे अच्छे से मेथी और मटर को मसालों के साथ। तो गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है स्टेज पर। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी अच्छे से मसालों के साथ में मिक्स हो गई है। अब हमें इसे पकाना है जब तक कि मेथी और मटर दोनों अच्छे से कुक ना हो जाए। तो बस गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और इसे ढक देंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। तो दो से तीन मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो सेम प्रोसेस हमें करना है, ढकना है और दो से तीन मिनट बाद हमें इसे चेक करना है ताकि नीचे से जले ना और अच्छे से मेथी और मटर भी हमारे पक जाएं। तो फिर से इसे मैं ढक दूंगी ताकि अच्छे से हमारी सब्जियां कुक हो जाए। तो यहाँ पर दो से तीन बार मैंने इसे हटा करके चेक कर लिया था। तो यहाँ पर हमारी मेथी और मटर दोनों बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं। उसके बाद इसमें हम एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर लेंगे।
और साथ ही में इसमें हम मलाई ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच मलाई का यूज़ किया है। तो ये नॉर्मल मलाई जो दूध के ऊपर आती है, मैंने फ्रीज़र में स्टोर करके रखा हुआ था, वही यूज़ किया है। आप चाहो तो जो मार्केट में फ्रेश क्रीम मिलती है उसका भी यूज़ कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो यहाँ पर मलाई मैंने सिर्फ दो चम्मच ही इसमें ऐड किए हैं। आप चाहो तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। बहुत टेस्टी रेसिपी बनती है। तो मलाई को ना हमें ज़्यादा नहीं पकाना, बस एक मिनट के लिए हम पकाएंगे, नहीं तो इसमें बहुत सारा घी रिलीज़ हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे हमारी बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी बन करके तैयार है। Thanks for watching.